दोस्तो एक वार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल आर एनस एजूकेशन यूज में जैसा कि दोस्तो आप सबको पता है बहुत बड़ी खुसी का दिन रीट लेवल वन के 26,000 चैनित बेरोजगारों के लिए बहुत बड़ी होली दिपावली सब कुछ आज यहाँ पर मेरी और आपकी नजर में तो दोस्तो होना भी चाहिए दोस्तो 26,000 चैनित बेरोजगारों के लिए आज दिन भर के आपने ओडियो वीडियो अपने काफी सारे वीडियो देखे होंगे लेकिन उपेन भाई ने अब एक अपडेट दिया है आपसे आज जित हुआ था और इसमें अपने भी देखा होगा हजारों की संख्या में भीड उमडी थी हजारों चैनित अभरती उनके परिजन पहुंचे थे तमाम वहाँ पर मीडिया कर्मी और बहुत सारे ऐसे लोग पहुंच यो थे बड़े बड़े तो वहाँ पर ये सम्मिलन आजित किया गया था और यहाँ पर कॉंग्रेस सरकार का अभरव्यक्त किया गया और इस कारे करम में सचिन पालेट जी जो उपमो की मंत्री ने राजस्तान सरकार उन्होंने फोन पर बेरोजगारों को संबोधित किया और जीत पर सुबकाम नहीं दी और दोस्तो रही बात नियुक्ति का तो यहाँ पर सचिन पालेट ने भी और जो राजस्तान सरकार के सिक्स्या मंत्रियें स्रीमान गोविन सिंग डोटा सराजी ने भी कहा है कि नियुक्ति बहुत जल्द और यहाँ पर दोस्तो जल्द से जल्द आपकी नियुक्ति होने वाली है और चैनित वेर पहुंच जिन में जैपूर की कलेक्टर जगरूप सिंग यादा उन्हें सिर्कत की और सम्मोंदित किया इसके अलाव दोस्तों प्रदेश महासची सुसिल सर्मा एड़ोकेट अनुप दंड रसी चोदरी विपिन सर्माजी ससी भूसन सर्माजी अनेक लोगों ने सिर्कत की और कारेकरम को सम्मोंदित किया यह फोटोज में देख सकते हैं सुसिल सर्मा जी यहाँ पर आपको नजर आ रहे होंगे वही सुसिल सर्मा जी आपकी जानकारी के लिए बता दो जिन्होंने जिस टाइम पर बीजेपी की गोर्मेंट उन्होंने चुनावाई को लेटर लिखा थ हुआ तो यह सुसिल सर्मा जी ने पनी फेस्बूक आइडिस यह जानकारी दी है इसके लाव दोस्तो यह यहाँ पर फरस्ट इंडिया नूज का भी यहाँ पर पीट देख सकते हैं इन्होंने भी डिप्टी सियम सचीज पाइने ने बेरोजगार युवाउं को दी बदाई ठीक है अब दूस्तो जो काम की बात है यहाँ पर गोविन सिंग डोटा सरा उन्होंने भी बदाई दी है और इन्होंने काहा है कि हम अब चंद दिनों में सिक्सकों को निउक्ती दे रहे हैं सबी को निउक्ती मिल जाएगी चंद दिनों में तो इसमें जादा वक्त नहीं लगने वाला है और कब तक हो सकती है जोइनिंग तो इसके बारे में यहाँ पर अपडेट आप देख लेते हैं तो यहाँ पर उटेंजी आदाव का अपडेट है 33 मिनट पहले का यानि कि जो जानकारी मैंने आपको पहले वीडियो के शुरू में दी उससे पहले का यह अपड दे देना उसी समय निकती के आदेश जारी हो जाएंगे तो दोस्तों आप सबको पता है फैसला जास साब ने सुना दिया उस फैसले को बाद में लिखा जाता है उसका प्रफोर्मा संबंदित कागजा तयार किया जाते हैं और वो हाई कोट और संबंदित जो इसमें देगी तो वो निकती के ओडर जारी कर देंगे अब यहाँ पर उन्होंने कहा है उपेन भाईने की फैसले की कापियाते निकती के आदेश जारी हो जाएंगे किसी भी भाई बेहन को गबरने के आवसकता नहीं है सबी चैनित भरती स्कूलों होंगे इसके लाव दोस्तों ज जाने कि जो रिशफल कलेंडर है वो भी जारी नहीं हुआ है उनके लिए कह रहे हैं कि वो भी बहुत जल्द हो जाएंगे लेवल प्रथम की रिशफल वेटिंग लिस्ट इसके लाव लेवल टू की वेटिंग लिस्ट और रिशफल का कलेंडर बहुत जल्द जारी होगा ब और बहुत अच्छे से आज आपने सेलिबरेट किया होग अपनी खोशियों को एंजोई करिए और बिलकुल शांती प्रिय तरीके से रहें और चिंता करने कि किसी वे भरती को आशकता नहीं है अब बहुत जल जैसे ही फैसल लेगी कोपी आजूकेशन डिपार्टमेंट को मिल कि सनिवार इतवार कोई काम करेगा तो ऐसा कुछ भी नहीं है फैसले की कोपी जैसे मिलेगी तो यह ओडर जारी हो जाएंगे तो फिलाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में यही जनकारी थी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास सेंड करिए जय हि जय भारत